हेलो फ्रेंड्स, Ruby's Cookbook में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाएंगे बीटरूट पराठा, जो खाने में बहुत स्वादिष्ट बनती है। इसे सैलेड के रूप में बच्चे खाना भी नहीं चाहते हैं, तो आप इस तरह से पराठा बनाकर खिलाएंगे तो बच्चों को पता भी नहीं चलेगा और बच्चे बहुत ही पसंद से खा भी लेंगे। तो चलिए इसका रेसिपी आप सभी के साथ शेयर करते हैं। तो सबसे पहले दो बीटरूट को हमने धोकर ले लिया है, ये अढ़ाई सौ ग्राम है। इसका छिलका उतार कर छोटा-छोटा पीस में काट कर लिए हैं। इसको एक कुकर में थोड़ा सा पानी डाल के दो से तीन सीटी लगा लें। बीटरूट को आप कच्चा कद्दूकस करके भी बना सकते हैं, पर इस तरह से पका कर आप बनाएंगे तो डाइजेस्ट करना इजी होगा। तो देखिए इसमें दो सीटी आ गया है। तो कुकर का प्रेशर खत्म होने देंगे और इसको ठंडा करके एक मिक्सी का जार में डाल लेंगे। देखिए ये ठंडा हो गया, मिक्सी का जार में डाल के इसको दरदरा सा पेस्ट हम बना लिए हैं। अब एक मिक्सिंग बोल में एक बड़ा कटोरी आटा लिया है और इसमें आधा कटोरी हम बेसन ऐड करेंगे। इसमें ऐड करेंगे एक छोटा चम्मच अजवाइन, एक बड़ा चम्मच सेसमी सीड, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर, स्वाद अनुसार नमक और पिसा हुआ बीटरूट को हम यहाँ पे ऐड कर देंगे। उसके बाद हम इसमें एक छोटा चम्मच घी डालकर इन सभी चीज़ों को पहले ऐसे ही बिना पानी का मिक्स कर लेंगे। अगर बाद में पानी का ज़रूरत पड़े तो थोड़ा हम पानी ऐड करेंगे। तो देखिए इन सभी चीज़ों को आटा के साथ अच्छे से मिक्स कर लिया है। आटा अभी भी बहुत ज़्यादा ड्राई है और मिक्सी में थोड़ा सा लगा हुआ था, तो इसमें हमने पानी डालकर इसमें ऐड कर दिया है। अब आटा को गूंद लेंगे। आटा को हमने गूंद लिया है। अब हाथों में आधा चम्मच घी लेके आटा को चिकना कर लेंगे और इसे 10 मिनट रेस्ट के लिए रख देंगे। जब तक आटा रेस्ट कर रहा है तब तक हम स्टफिंग का तैयारी कर लेंगे। तो हमने थोड़ा सा पनीर को कद्दूकस करके लिया है। इसमें आधा प्याज को बारीक चॉप करके ऐड किया है, दो हरी मिर्च को काट कर ऐड किए हैं। थोड़ा सा हम यहाँ पे धनिया पत्ता ऐड करेंगे, स्वाद अनुसार नमक डालेंगे, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर ऐड करके इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पनीर को बहुत ज़्यादा मिक्स करके एक जगह इकट्ठा नहीं करना है, बस सभी चीज़ों अच्छे से मिक्स हो जाए बस उतना ही मिक्स करेंगे। हम यहाँ पे चिली फ्लेक्स डालना भूल गए थे, तो थोड़ा सा हम यहाँ पे चिली फ्लेक्स ऐड करके इसको मिक्स कर लेंगे। अगर आप तीखा कम खाते हैं तो चिली फ्लेक्स चाहे चिली पाउडर कोई भी चीज़ आप अवॉइड कर सकते हैं। उसके बाद आटा को रेस्ट के हुए 10 मिनट हो गया है, तो एक बड़ा सा लोई काट लेंगे और इसमें सूखा आटा लगा के गोल जैसा बेल लेंगे। ऐसे आप गोल, स्क्वायर, ट्रायंगल जैसा पराठा बनाना चाहते हैं उस हिसाब से आप बना सकते हैं। तो देखिए हम यहाँ पे सिंपल गोल जैसा बेल लिया है।
और एक पैन को गरम करके इसको डाल देंगे और दो मिनट सेकने के बाद इसको पलट देंगे। जब दोनों तरफ थोड़ा थोड़ा सिक जाए तो हम यहाँ पे घी लगा देंगे और घी लगाकर दोनों तरफ दबाते हुए अच्छे से सेक लेंगे। तो देखिए दोनों तरफ हमने घी लगा दिया है, इसको दबाते हुए अच्छे से गोल्डन कर लिए हैं। इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। देखिए कितना अच्छा कलर लग रहा है। और इसी तरह से दूसरा पराठा भी हम डाल देंगे। तो देखिए दूसरा पराठा भी घी लगाकर दबाते हुए उलट पुलट अच्छा से सेक लिए हैं, इसको हम निकाल लेंगे। अब दूसरे तरीके से स्टफिंग वाला पराठा हम बनाकर दिखाते हैं। एक लोई को आटा लगाकर इस तरह से हम बेल लेंगे। तो देखिए गोल जैसा हमने इसको बेल लिया है और इसके बीच में हम पनीर का स्टफिंग जो है इस तरह से रख देंगे और हाथों से थोड़ा सा स्क्वायर शेप में इस तरह से कर लेंगे। उसके बाद एक तरफ इस तरह से फोल्ड करेंगे और दूसरे तरफ इस तरह से फोल्ड करके बंद कर देंगे। और इसी तरह से लिफाफा टाइप का पराठा हमने बना लिया है। अब सूखा आटा थोड़ा सा छिड़क कर इसे स्क्वायर शेप में बेल लेंगे। इस तरह से इजी प्रोसेस में आप स्टफिंग कर सकते हैं और ये इसको जितना आप बेल सकते हैं, जब तक पनीर बाहर ना आए उतना आप बेल लीजिए। तो देखिए हमने बेल लिया है और थोड़ा सा गर्म तवा में हमने इसको डाल दिया है। इसी तरह से पनीर को स्टफ करके हमने दूसरा पराठा भी रेडी कर लिए हैं। तो देखिए इस तरह से आप पराठा को रेडी करके रख सकते हैं। और उसके बाद तवा में देखिए जो पराठा हमने डाला है उसको पलट दिए हैं और पराठा को थोड़ा दबाते हुए हल्का स्पॉट आने तक सेक लेंगे। उसके बाद चम्मच से घी लगा के इसको अच्छे से सेकेंगे। प्लेन वाली पराठा जो हम लोग बनाते हैं उससे थोड़ा सा टाइम लगता है और मीडियम फ्लेम में आपको इसको पराठा को सेकना है। देखिए इस तरह से पराठा को हमने सेक लिया है, इसे भी एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसी तरह से दूसरा पराठा को भी हम डाल देंगे। इस तरह से दूसरा पराठा को भी दबाते हुए उलटते पुलटते घी लगाकर हम अच्छे से सेक लेंगे। इस तरह से आप एक स्टफिंग वाली पराठा बना सकते हैं और बीटरूट वाली प्लेन पराठा हमने शुरू में बनाकर दिखाया है, उस तरह से भी आप बनाकर खा सकते हैं। तो इसे आप दही के साथ, चाय के साथ सर्व कर सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है। बच्चों को आप टिफिन में दे सकते हैं। तो देखिए हम आपको काट कर भी दिखाते हैं कितना टेस्टी लग रहा है बीट वाली पराठा। अगर आपको ये बीटरूट का पराठा का रेसिपी अच्छा लगा तो please like, share and subscribe to my channel. Thanks for watching.